विल्कम बैक टू माई चैनल प्रीती प्रिया तो फ्रेंड्स आज आप लोगो ले करके आ गई हूँ मिनी ताजमल जो महराष्ट के और अंगाबाद में है तो चलिए देखते हैं कि मिनी ताजमल कैसा है तो फ्रेंड्स तो मैं आ गई हूँ और आप लोगो के साथ सेयर करूँगी तो बने रहिएगा आज के ब्लॉग में अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक सेयर सब्सक्राइब भी जरूर करें यह है बाहर का एरिया और सामने वीवी का मकवरा यहां से टिकट लेना है उसके और इदर कैंटिन वगेरा भी है खाने पिने का और एरिया काफी बड़ा है और नाइट में साइद लाइटिंग वगेरा से और को सुरत लगता होगा काफी मेंटेनेंस में भी है यह टिकट काउंटर है और यहां पर मैं दिखाती हूँ यह लोकेशन में पर है 25 रूपीज पर परसन टिकट है और जलते हैं टिकट ले लिया बंदर चल के घुमते हैं तो काहिट ले लो परेश्चे संद्या कि इस तो बारे में अड़े में अच्छा आस कान का और यह है टिकट अब आ स्कैन करके अंदर जाना है साम के टाइम यह है मिनी ताज महल पर उसमें यह है कि यह पानी वहां है आगरा के ताज महल में यहां पानी नहीं है पर साम के टाइम फॉंटेंग चालू होते हैं अब यहां पर लोग फोटो अगेरा अपना लेट हैं यह देखा और बाहर गेट से यही तो दीख रहा था अंदर चलो अंदर चलो के देखते हैं इसे फोटो होत अच्छा रहा है यह अंदर जाने का इंट्रीगेट गुमबद कितनी बड़ी बड़ी गुमबद है यह सोने का गुमबद उपर लगा हूँ चलिए अब दिखाते हैं नीचे कभी हो यह पुरा नीचे कभी हो दिख रहा हैं अब दिखाते हैं यह जजजए यह बड़ी गुमबद ताने कितनी बड़ी गुमबद दिखाते हैं कि अच्चला फ मिच्चला और ए्म गाँ कि नच्चला थे अगी अच्छा बस यही है अच्छा बाहर का इधर का वो भीव काफी सुंदर लग रहा है बाहर का क्या इस सीरी से निचे जाएंगे तो इस इधर जो गार्डेन बना है यह सब कपका पुराना है क्या इस साम में लाइट जलता बाहर है पर यह साम में लाइट जलता होगा ना तो थोड़ा सा सुंदर लगता होगा यह तो बाहर का घुमारे होगा इस तरह से काफी बड़े एरिया में है और इतना गार्ण बगेरा गुमना है तो गुम सकते हैं मैं तो बस सब यहां से निकलूगी तो यह तो यह तो यह तो फ्रेंड्स वीवी कमक वरा आप लोगो घुमा दी अब इधर बहुत बड़ा यह गार्डेन एरिया है यह यह काफी बड़ा स्पेस में यह बना हुआ है तो बैटो नहीं जा रही हुआ भूमने के लिए बस मुझे देखना था कि कैसा है तो बस आ गई हूँ और आप लोग के साथ सेयर की हूँ चलिए अब यहां से चलते हैं अगर वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल पर जो फरस्ट आप है चैनल को लाइक सेयर सब्सक्राब जरूर करें और और अरंगा बाद जो लोग आते हैं तो वो यहां झालची